नमस्कार, मैं रंजन कुमार अमृत दी Amritnidhi News से आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। बहुत खुशी हो रही है कि आज यहाँ चंद्रगुप्त मैनेजमेंट इंस्टीट्यूट यानी CIMP Patna में जो है South Asia film women festival का आयोजन किया गया, जिसमें कि आज दो फिल्में भी दिखाई गई, SitaKeBadalteRup और एक और मूवी थी रिकॉर्डिंग जेंडर। क्या संदेश देंगे सर, मैं ये क्या कहते हैं यंगर जनरेशन को महिला अधिकारों की रक्षा के लिए और महिला सशक्तिकरण के लिए, क्योंकि कानून जो है किताबों में बंद है, फिर भी जो है महिलाएं असुरक्षित हैं सभी जगह, बालिकाएं भी असुरक्षित हैं। क्या कहेंगे आप, क्या संदेश देंगे?
इस फिल्म फेस्टिवल के माध्यम से सबसे पहले तो मैं जो ये विभाग है जो करा रहा है माननीय वंदना प्रेशी जी के लीडरशिप में, तो मैं सबसे पहले तो विभाग को धन्यवाद देता हूं और उनके इस जो इनिशिएटिव है, जो प्रकल्प है, उसके बारे में मैं ये कहना चाहूँगा कि यह इनिशिएटिव समाज के बदलते स्वरूप में और अभी जो, जो सामाजिक और सामाजिक और आर्थिक परिदृश्य है, इसमें महिलाओं के प्रति, उनके अधिकारों के प्रति, उनके स्वाभिमान के प्रति छात्र छात्राओं को एवं समाज के विभिन्न वर्गों को जागरूक करने का एक सकारात्मक प्रयास है।
जी। जी,
भारत देश की जो सांस्कृतिक विरासत रही है उसे बचाने का बहुत ही बहुत ही नितांत आवश्यकता है, ताकि हम युवा पीढ़ी में जो है नवाचार, शिक्षा और अन्य कौशल के अलावा भी जो मानवीय मूल्यों की जो रक्षा करनी है, महिलाओं के सम्मान के बारे में, महिलाओं के अधिकार के बारे में जो बातें करनी है, वो एक समतामूलक समाज की स्थापना के लिए बहुत ही आवश्यक है। और फिल्म के माध्यम से ये सकारात्मक संदेश छात्र छात्राओं को दिए जा रहे हैं ताकि वो समाज के विभिन्न वर्गों में महिलाओं के प्रति सम्मान, समानता का भाव रखें, समानता और सम्मान का भाव रखें, उनके अधिकारों की रक्षा करें, लैंगिक, लैंगिक भेद न होने दें और समाज में उन्हें कंधे से कंधा मिलाकर एक सुदृढ़ विकसित भारत की स्थापना में अपना योगदान दें। धन्यवाद।
दोनों फिल्में बहुत ही अच्छी रही और एक तरह से क्रांतिकारी मूवी है, सामाजिक परिवर्तन का भी संदेश देती हैं। SitaKeBadalteRup और डिकोडिंग जेंडर, जो कि डिकोडिंग जेंडर जो है बांग्लादेश की बांग्ला फिल्म थी और ये SitaKeBadalteRup हिंदी मूवी है। इसके सभी टीम को बधाइयाँ भी। एक सवाल और रह गया सर कि ये, ये फिल्म, ये फिल्म महोत्सव जो है एक तरह से सामाजिक जागृति के साथ साथ महिला के प्रति सम्मान का भी भाव जगाएगी, सामाजिक जागृति भी होगी। अब युवाओं में और हमारे समाज में जो है महिलाओं के प्रति जो सम्मान है वो वापस कैसे हो? हम एक ओर जहाँ देवियों को पूजते हैं और दूसरी ओर ये क्राइम भी होता है, कैसे ये ये विचार क्रांति कैसे हो?
ऐसा है कि बदल बदलते विचार क्रांति के लिए समाज के विभिन्न हितधारक हैं, उनकी सोच, हम जो कहते हैं सोच, मन, वचन और कर्म में एकाग्रता लाने की आवश्यकता है और उसमें हम स्कूल में नैतिक मूल्यों की शिक्षा और कॉलेज में भी नैतिक मूल्यों की शिक्षा तथा एक जो सकारात्मक वातावरण बनाने का जो प्रयास है, तो शिक्षा के जगत के सभी हितधारकों से निवेदन रहेगा कि सभी शिक्षक, प्रशिक्षक गण और प्राध्यापक गण और प्रधानाध्यापक गण मिलकर छात्रों के बीच यह संदेश बराबर देते रहें कि महिला और पुरुष दोनों इस समाज के लिए उतने ही आवश्यक हैं जितने कि समाज में अन्य हितधारक आवश्यक हैं, और दोनों को समान सम्मान मिलना चाहिए, सहभागिता मिलनी चाहिए और एक दूसरे के प्रति जो है हम समर्पण का भाव रखें, सम्मान का भाव रखें और समाज में बराबरी का हिस्सा दें ताकि हम एक सुदृढ़ भारत बना सकें और अपनी सांस्कृतिक विरासतों को बचा सकें।
जी।
धन्यवाद।
और तभी हम खुशहाल समाज और विश्व का निर्माण भी कर सकते हैं।
धन्यवाद। जी हाँ, मेरा नाम डॉक्टर RANA SINGH है और मैं अभी निदेशक के तौर पर चंद्रगुप्त प्रबंध संस्थान में कार्यरत हूँ।
अपना परिचय दे देंगे सर। जी, बहुत बहुत धन्यवाद। मैं रंजन कुमार, अमृत निधि, Amritnidhi News, Patna, बिहार। नमस्कार।